कच्पे से आजाधी पाउंडेशन के और से विश्वज जपन के मौके पर मंझूसर में घंकच्पे के व्यवस्थापन के प्रोजेक्ट का लूद्कार पकारपनक करवाया गया जिसके चलते अब बड़ी तादाद में घाओं से घंकच्रे का विवस्थापन अच्छी तरीके से करवाया जा सकेगा आज विश्व जल्दिन है ऐसे में विश्व जल्दिन को मनाते हुए कच्रे से आजादी फाउंडेशन की और से मंजूसर गाओं में घंकच्रे के विवस्थापन प्रोजेक्ट का लोकारपन करवाया गया था इसका रिक्रम में मुख्यादी थी के तौर पर प्रदूशन नियंद्रन बोर्ड के प्रादेश्री का धिकारी आरभी त्रिमेडी की उपस्ती रही थी इसके साथ ही कच्रे से आजादी पाउंडेशन के सहयों के लिए L&P टेक्नोलोजी सर्विस के प्रोग्रम मेनेजर पितेश कच्ची और मंजूसर गाओं के सरपन चितलाटी के साथ साथ कच्रे से आजादी पाउंडेशन चीफ प्रोजेक्ट कॉडिनेटर रिश्मिता प्र जाएगा वैसे ये फाउंडेशन इस वक्त चार गाओं में करे रथ है और आने वाले वक्त में अन्य कई गाओं में भी इस बदित के तहत कारिया करवाया जाएगा आज रोज आज जे कच्रे से आजादी एफाउंडेशन द्वारा अने एल एंटी ना सपोर्ट थी मंजूसर गाम खादे एक घरगत थू घन कच्रा नी निकाल नी व्यवस्था जेमा रिकवरी अने निकाल ये बदा माटे नी जे व्यवस्था उभी थाई छे एना बाबत नो आ कारेकर मतो आ एक बहुँ सारी पहल छे केमके घरगत्थू कच्रा बाबते बेजार सोड मा एना विगतवार नियमो बनावा मा आव्या छे मिनिस्ट्री ओफ एन्वार्मेंट एंड फोरेज द्वारा अने एनो अमली करण मोटा सेरो मा अने नाना टाउन मा तो नगरपालीका अने महानगरपालीका हो थकी थाईज रहीू छे परन्तु अई यां गराम बंचे एतना सहकार थी अने आवी संस्था द्वारा एक मोडल प्रोजेक्ट तरीके आने आपने जोई सक्किये छे अने आजे बन्ने प्रकारनी वाद थाई के जे वप्रास करता हो छे एमना अवेरनेस नी एटले के एमने जानकारी के आपने कचराने सारी रीते केव रीते मैनेज करिये के जेधी एना जे दूसरन छे जेमा मानवने पसुने अने परियावरनने तमामने नुकसान थाई सके छे तो एना माटे आएक बहु सारी पहल छे अने उहुँ तमामनो आप्रोजेक्ट साथे संक्राएला क्राम पंचायत्ती मांडीने लेंटी अने मिस्टर दपके जेमने आप फाउंडेशन वती आप प्रोजेक्ट नू बिडू उठावेलू छे ए सवनो आभर मानू छे के एमने अमारू काम सेलू करियू छे काईदा मा तो जोगवाई छेज पन आज ओया पछी बीजा लोकों ने पन प्रोच्सान मल से अने आपनों जे गरगत्थु गनकचरो अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाईल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाईल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें